Rewari police की गिरफ्त में दिखाई दे रहे ये वही दो स्टूडेंट्स हैं जिनको नशे की हालत में देशी कट्टे के साथ धर दबोचा गया और हथियार के साथ साथ कब्जे से जिंदा कारतूस भी बरामद किए गए। बताया जा रहा है कि दोनों नशे में धुत होकर Rewari शहर की सड़कों पर घूम रहे थे। इससे पहले दोनों किसी वारदात को अंजाम देते तो पुलिस सूचना पाकर मौके पर पहुंची और दोनों युवकों को गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल सेक्टर 3 चौकी पुलिस ने आर्म्स एक्ट के तहत दोनों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है और आगामी कार्रवाई जारी है।
कल हम गाड़ी में गश्त कर रहे थे तो गश्त के दौरान मुखबिर ने बताया कि दो लड़के नेहरू पार्क के पास कट्टा लिए घूम रहे, तो तुरंत इनको वहाँ नेहरू पार्क के पास जाकर जो पुलिस पार्टी को देख के भागने लगे, इनको साथी मुलाजमों की इमदाद से गिरफ्तार किया। इनकी तलाशी ली तो इसको एक के जो डफ से कट्टा मिला और रोंद मिला है।
कहाँ के रहने वाले, क्या कुछ करते हैं सर?
ये डहना के रहने वाले हैं जी दोनों। एक तो कह रहा है मैं ITI कर रहा हूँ, एक कोचिंग के लिए कर रहा हूँ।
पहले भी कोई
पहले तो अभी तो कोई सामने आए नहीं है और हम इनके इलाके थाने से कोई दर्ज होगा तो हम पूछताछ करेंगे उससे।
किस चीज़ के
ये हम एक दिन का इनको रिमांड पर लेंगे। पूछताछ के दौरान पता लगा कि कट्टा कहाँ से लाए थे, ये किससे लाए थे।
जो कल घूम रहे थे का कोई वारदात?
हाँ, ये नशे की हालत में कोई कुछ न कुछ वारदात कर भी सकते थे। ये नशा भी कर रखा था इन्होंने, तो उन्होंने ड्रिंक कर रखी थी, तो कुछ वारदात के लिए ही कट्टा लाए होंगे ज़रूर।
जानकारी के मुताबिक पकड़े गए दोनों युवकों में से एक जैनाबाद निवासी हर्ष कुंड स्थित ITI का छात्र है, जबकि उसके गांव का ही नवीन Rewari स्थित ब्रास मार्केट में कोचिंग ले रहा है। शुक्रवार की देर शाम सेक्टर 3 चौकी पुलिस को सूचना मिली कि दो युवक हाथ में देशी कट्टा लिए महाराणा प्रताप चौक स्थित नेहरू पार्क के पास घूम रहे हैं, जिसकी सूचना मिलते ही तुरंत बाद पुलिस ने मौके पर दबिश दी तो दोनों नशे की हालत में मिले, जिसके बाद पुलिस ने तलाशी ली तो उनके कब्जे से एक देशी कट्टा व दो जिंदा कारतूस बरामद हुए। पुलिस की माने तो दोनों किसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में थे। हालांकि पुलिस दोनों को गिरफ्तार कर उनका आपराधिक रिकॉर्ड खंगाल रही है और जांच के बाद उचित कार्रवाई की बात कही जा रही है। ऐसे में अभिभावकों को अपने बच्चों पर ध्यान रखने की सख्त जरूरत है ताकि कोई गलत दिशा में वो बड़ा कदम न उठा लें। Rewari से महेंद्र भारती, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।